आज हम बात करने वाले हैं Asus TUF A15 और A17 लेप्टोप के बारे में Asus TUF सीरीज मोस्ट पावरफुल गेमिंग सीरीज लेप्टोप है जो की अल्टिमेट गेमिंग और पावरफुल टास्क के लिए मनाईगी है साथ ही साथ हम बात करें तो उसकी डिरेबिलिटी और मस्बूट डिजाइन और सकतिशाली हार्डवे जो की 810H मिल्टरिगेट सर्टिफिकेशन के साथ आता है ये बात हो गई उसकी बिल्ड क्वालिटी की आगे हम बात करेंगे उसके परफॉमंस की परफॉमंस की अगर बात करें तो एसो स्टफ ए 15 और 17 में अप टू रइजन 9 सीरीज का प्रोसेसर आता है जिसके साथ NVIDIA RTX 30 सीरीज का GPU हम मिलता है जो की हमें ultimate gaming और performance में better experience देता है साथ ही साथ RAM की अगर में बात करो तो अप टू 16 GB RAM DDR5 4800 MHz के साथ मिलती है इसके साथ 90W की आपको बैटरी भी मिल जाती है जो की fast charging को support करती है ये बैटरी आपको long lasting backup भी देती है जो की आपके gaming performance और experience को बढ़ावा देता है डिस्प्ले की अगर मैं बात करूँ तो up to 300 refresh rate के साथ यहां पर आपको full ND panel मिलती है जो की 100% DCI को support करती है इसके साथ साथ आपको adaptive sync मिलता है जो की आपके FPS gaming experience को बहुत ही smooth बनाता है अब cooling system की बात करें तो 84 blade arc self cleaning mechanism के साथ cooling system आती है जिसके अंदर cooling के लिए 5 heat pipes लगाई हुई है जो की copper metal की बनीने लिए है इसके साथ साथ बहतर cooling के लिए 4 exhaust van भी आती है कंट्रोल्स की अगर बात करें तो gaming के लिए keyboard के अदर 4 hotkeys दी गई है और touchpad जो की comparatively 26% larger हमें मिलता है यहां पर keyboard के अंदर key की अगर बात करूँ तो 1.7 mm की travel distance के साथ RGB chiclet keyboard इसके अंदर हमें मिलता है जो की look wise बहुत ही premium fill देता है audio की अगर बात की जाए तो यहां पर Dolby Atmos के supported दो speaker दिये हुए हैं जो की high-res technology से less है इसके साथ साथ 2-way AI noise cancellation technology के साथ हम बैतर video calling और उस तरह की दूसरी task भी कर सकते हैं connectivity के अगर बात करो तो लेपटोप के left side के अंदर हमें सब सब पहले charging plug, RJ45 connector, HDMI plug, USB Type-C और USB 3.0 का एक plug मिलेगा उसके साथ साथ एक audio jack हमें मिलता है जिसकी वज़े से हम headphone या तो इस तरह की दूसरी चीज़ें लगा सकते हैं वहां दूसरी side की अगर मैं बात करो तो USB 3.0 का एक code आक को मिलेगा warranty की अगर बात की जाए तो ASUS TUV series के साथ आपको 1 year international warranty warranty है और ये warranty across the world 84 countries के अंदर valid है साथ ही साथ अगर मैं बात करो तो across the India ASUS on-site warranty भी provide करता है और आप authorized service center जाके लिए after cell service को ले सकते हैं तो आज हमने जाना ASUS TUV A50 और A17 के बारे में मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो के माधियम से मैं आपको पूरी जानकारी दे पाया हूँ इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्याओन